जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Smart Fauji Bhai में। तो साथियों, इस वीडियो बनाने का मेरा सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है कि आप सभी को जागरूक करना। तो साथियों, आज मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ऐलान जंग जो है हमारी स्टार्ट हो चुकी है आठ फरवरी। आठ फरवरी को आप सभी कैंडिडेट्स के लिए डेट फिक्स कर दी जा चुकी है दिल्ली के लिए, और आप सभी को जो है वो दिल्ली में उपस्थिति दर्ज करवानी है। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप दिल्ली आइए और हमारे प्रोटेस्ट का हिस्सा बनिए, ताकि हमारा जो सपना है वो पूरा हो सके। दोस्तों, हमारा सपना सिर्फ तभी पूरा होगा दोस्तों अगर हम सभी जो है वो यूनिटी में आएंगे और एक मंच पर जो है वो अपनी आवाज़ उठाएंगे। तो दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों से ये आह्वान करता हूं कि आठ फरवरी को दिल्ली आइए और जो हमारी मांग है join all medical fit candidate की, वो सरकार के समक्ष हम रखेंगे। तकरीबन एक साल हो चुका है, एक साल से जो है वो हम धरना प्रदर्शन कर रहे हैं शांतिपूर्ण, लेकिन शांतिपूर्ण धरने प्रदर्शन से लेकर हमें कुछ नहीं मिला है दोस्तों। तो हमें अब कुछ अलग करना पड़ेगा, क्योंकि सरकार हमें मजबूर कर रही है अलग करने पे। हमने इस तरह से कुछ भी गलत कदम नहीं उठाए हैं जो कि हमारे देश के खिलाफ हों, और ना ही हम आगे उठाएंगे इस तरह से। हम चाहते हैं कि सरकार जो हमारी बात है वो मान ले, हमारी जायज़ मांग है दोस्तों, हमारा ये हक है, क्योंकि हम ऑल मेडिकल फिट हैं, हमने तीन तीन जो एग्ज़ाम थे वो क्वालिफाई किए हैं दोस्तों, और जो हमारी मांग है वो सरकार मान ले। इसलिए हम सभी को जो है वो एक मंच पर आना है दिल्ली। और मेरी सभी राज्य की जो भी कोऑर्डिनेटर है उनसे मेरा यही रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स जो है वो लाएँ, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक और अरुणाचल से लेकर गुजरात तक दोस्तों, हर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं अगर जिन्हें मेडिकल फिट हैं और उनके साथ अन्याय हुआ है और हमारी आवाज़ के साथ जो है आवाज़ उठाना चाहते हैं, वो तो दिल्ली ज़रूर आएँ दोस्तों, क्योंकि ये आपके हक की लड़ाई है दोस्तों। अगर आप अपने हक के लिए नहीं लड़ पाओगे ना तो ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकते हो। तो, तो ज़्यादा से ज़्यादा जो कैंडिडेट है वो दिल्ली में इस बार आएँ। ये हमारा जो है वो अंतिम प्रयास है दोस्तों। इसके बाद जो है SSCGD की इस चैनल के ऊपर ना तो कोई बात उठेगी दो हज़ार अठारह के लिए, ना ही कुछ होगा। तो आठ आठ फरवरी को जो है दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट जो है वो दिल्ली पहुंचने की कष्ट करें और हमारे जो प्रोटेस्ट है इसको सफल बनाएं दोस्तों, क्योंकि ये अभी चुनाव भी होने वाले हैं, तो इसमें सरकार जो है वो कुछ ना कुछ जो है फैसला वो ले सकती है। जैसे आप सभी ने देखा कि रेलवे वालों ने रेलवे वालों ने दोस्तों सिर्फ मात्र दो दिन में ही प्रोटेस्ट किया था और दो दिन में ही उनकी बात जो है वो सरकार के पास चली गई और उन्होंने एक हाई कमेटी गठित कर दी गई। चाहे इसका रिजल्ट कुछ भी आए, लेकिन उन्होंने कर दिखाया कि हम स्टूडेंट जो है वो अगर एक मंच पर आ जाएं तो सरकार को जो है वो बना सकते हैं, बनाने के बावजूद इसे गिरा भी सकते हैं। स्टूडेंट की इतनी ज़्यादा पावर होती है दोस्तों। किसान जो हैं वो एक साल से आंदोलन कर रहे थे, लेकिन उन्हें एक साल लगा उस बिल को वापस करवाने में, लेकिन इन युवाओं ने सिर्फ मात्र दो दिन में ही जो है वो सरकार से जो ग्रुप डी का C B T to exam था और जो एक्स्ट्रा कैंडिडेट पास करने हैं साढ़े तीन लाख के समथिंग रिवाइज रिजल्ट, वो बात भी मनवा ली सिर्फ और सिर्फ मात्र दो दिनों में दोस्तों। तो युवा शक्ति जो है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा पावर में है इस बार युवा शक्ति जो है वो, युवा का अर्थ जो होता है दोस्तों वायु होता है, उल्टा अर्थ जो है वायु। अगर वायु का प्रवाह अगर सही दिशा में है तो वो देश को सही दिशा में ले जाएगी, अगर इसका प्रवाह जो है गलत दिशा में होगा तो दोस्तों ये देश को बहुत पीछे धकेल देगी। तो युवाओं के साथ जो दोस्तों कोई भी खिलवाड़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि युवा ही इस देश की जो है वो मेन धरोहर है। तो दोस्तों आप सभी से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जो भी वो आप दिल्ली आइए। और स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था ना, उठो जागो और तब तक थको मत जब तक जो है दोस्तों आपका जो है वो मंजिल नहीं मिल जाती है, ठीक है। तो अपनी मंजिल मिलेगी तभी जो है आपको शांत होना, जब तक आपकी मंजिल नहीं मिलती है तब तक दोस्तों हमें निरंतर प्रयास करते रहना है। दोस्तों लड़ेंगे और जीतेंगे। सच हमेशा दोस्तों कड़वा होता है और सच जो है वो हमेशा देर के बाद ही सामने आता है और सच की जीत जो हमेशा देर से ही होती है दोस्तों। तो हमें तकरीबन एक साल हो चुका है, तो आप सभी एक बार फिर से यूनिटी बनाइए और एक मंच पर आइए दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इस प्रोटेस्ट का हिस्सा बनिए। और हमारा जो प्रोटेस्ट है हमें एक ना एक दिन ज़रूर वर्दी दिलवाएगा। और ये मैं बोलता हूँ, फिर से कह दे रहा हूँ, जो कैंडिडेट ये पूछते हैं कि प्रोटेस्ट की डेट कब है, तो दोस्तों कब से बता के थक चुके हैं आप लोगों की, आठ फरवरी, आठ फरवरी सुबह जितनी जल्दी हो सके आप पहुंच जाएं। तकरीबन आठ नौ दस बजे से हमारा प्रोटेस्ट जो है वो चालू हो जाएगा। कई कहते हैं प्रोटेस्ट के लिए परमिशन की ज़रूरत है। दोस्तों अगर परमिशन की ज़रूरत पड़े तो वो प्रोटेस्ट नहीं होगा, क्योंकि प्रोटेस्ट की जो परमिशन होती है अगर वो मिल गई आपको तो वो आप जो सरकार बोल रही है उसके हिसाब से ही आप कर रहे हैं, जैसा सरकार बोलेगी। अगर प्रोटेस्ट आपने करना है तो बिना परमिशन के भी जो है वो आपका प्रोटेस्ट हो जाएगा। होगा कैसे? क्योंकि अगर आप सोचिए आपने अपनी बात मनवानी है, अगर आप कहीं कोने में जाके पार्क में पड़े रहेंगे तो आपकी बात को जो सरकार मानेगी नहीं, सरकार को उससे कुछ नहीं होगा। आप पार्क में बैठे हुए हैं, जब तक आप कुछ अवरुद्ध या कुछ ऐसा नहीं करते जिससे सरकार को दिक्कत हो, तब तक आपकी बात नहीं सुनेगी। उन्हें क्या है, वो तो सत्ता के जो पक्ष में बैठे हुए हैं और सत्ता को जो इतने सालों से आजमाए हुए हैं, उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। उन्हें सिर्फ और सिर्फ दिक्कत तब होगी जब आम जनता को बेचारों को दिक्कत होगी, तब उन्हें दिक्कत होगी जब आम जनता कहेगी कि हाँ बाकी में इनका दर्द है। और मैं यहाँ से इस चैनल के माध्यम से और इस वीडियो के माध्यम से उन सभी टीचर्स और जितने भी संगठन हैं भारत के दोस्तों, उन सभी से मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि हम जो पचपन हज़ार युवा मेडिकल फिट कैंडिडेट हैं, तो हमने क्या कौन सी गलती कर दी है कि जो सरकार हमें ज्वाइनिंग नहीं दे रही है। हम ज्वाइनिंग नहीं मांगते, अगर सरकार के पास इतनी खाली वैकेंसीज नहीं होती तो हम कुछ नहीं कहते इसमें, लेकिन सरकार के पास डेढ़ लाख के समथिंग जो है वो खाली पद पड़े हुए, इसलिए हम जो है अपनी मांग को उठा रहे हैं। और हम गलत मांग नहीं उठा रहे दोस्तों, क्योंकि हम देश की सुरक्षा करने के लिए जो है वो अपनी सेवाएं देना चाहते हैं। तो सरकार को ये संज्ञान ले और जल्दी से जल्दी जो है ऑल मेडिकल फिट कैंडिडेट्स का मुद्दा जो है वो सॉल्व करे।